बच्चों लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा heating effect of electric current. आज हम पढ़ेंगे what is magnetic effect of electric current. तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों ऐसा देखा गया है, अगर किसी इलेक्ट्रिकल वायर में से करंट फ्लो होता है तो उसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड तैयार होती है। देखो बच्चों, सपोज ये कोई इलेक्ट्रिकल वायर है, ठीक है, और उसमें से अपवर्ड डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, तो इसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड तैयार होती है। देखो, और उसका शेप ऐसा कुछ कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में होता है बच्चों, ऐसे उसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड तैयार होती है, ठीक है। देखो बच्चों, अभी वो मैग्नेटिक फील्ड तो हमारे आंखों से हमको दिखेगी नहीं, दैट इज इमेजिनरी। तो फिर हमको पता कैसे चला कि उसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड है? तो बच्चों उसके लिए आपके टेक्स्ट बुक में उन्होंने दो एक्सपेरिमेंट दिए। तो एक्सपेरिमेंट क्या है हम देखेंगे वन बाय वन। तो चलिए हम करते हैं पहला एक्सपेरिमेंट। तो बच्चों ये एक्सपेरिमेंट प्रूव करता है कि magnetic field is formed surrounding the current carrying conductor. देखो बच्चों, हमने क्या किया, एक इलेक्ट्रिकल सर्किट लिया और इस वायर के अंदर हमने कार्डबोर्ड को डाला। देखो कुछ ऐसे डाला हमने, ठीक है। सपोज ये वर्टिकल वायर, ऐसा वायर है, उसके अंदर हमने इस कार्डबोर्ड को ऐसे डाला है बीच में, देखो। और बच्चों इसके ऊपर हमने आयन के छोटे-छोटे टुकड़े डाल दिए। देखो यहाँ पे ये जो दिख रहा है ना आपको डॉट डॉट, ये सब आयन के छोटे-छोटे टुकड़े, मतलब उसको हम बोलते हैं आयन फिलिंग। उसके ऊपर हमने इसे फैला दिए, ठीक है। अभी हमने क्या किया बच्चों, इस स्विच को ऑन किया। स्विच को ऑन किया तो क्या होगा, करंट फ्लो होगा। कैसे फ्लो होगा, from positive terminal of battery to negative terminal of battery, ऐसा करंट फ्लो होगा, है ना, ऐसा करंट फ्लो होगा। तो बच्चों ऐसा देखा गया है, जब भी इसमें से करंट फ्लो होता है तो यहाँ पे जो आयन के छोटे-छोटे टुकड़े ना, वो एक प्रॉपर शेप ले लेते हैं। देखो कैसा शेप ले लेते हैं, वो सब एक शेप में आ जाते हैं बच्चों। देखो ऐसा देखा गया है कि उन्होंने सबने ऐसा शेप ले लिया, सर्कुलर, इसके सराउंडिंग में ऐसा सर्कुलर शेप ले लिया उसने, आयन, आयन फिलिंग्स ने, ठीक है। बच्चों यहाँ पे आयन फिलिंग्स ने ऐसा प्रॉपर शेप ले लिया, circular in the form of, uh, concentric circle, ऐसे एक के बाद एक सर्कल्स फॉर्म हुए। देखो बच्चों हमने आयन ही क्यों लिया था, because iron is a magnetic material, ठीक है, मतलब वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी इस वायर ने क्या किया है, करंट कैरिंग वायर ने अपने आजू बाजू में मैग्नेटिक फील्ड तैयार करी। जैसे मैग्नेट अपने आजू बाजू में मैग्नेटिक फील्ड तैयार करता है, वैसा ही इसने अपने सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड तैयार की और उसको उसमें अट्रैक्ट किए गए आयन फिलिंग्स, आयन फिलिंग्स उस मैग्नेटिक फील्ड ने अट्रैक्ट किया और उसको एक प्रॉपर शेप में फैला दिया in the form of concentric circle. So this experiment prove that magnetic field is produced surrounding the current carrying conductor, ठीक है बच्चों। इसके लिए और एक एक्सपेरिमेंट है। देखो बच्चों, यहाँ पे आपको एक कंपास दिख रहा होगा जिसको हम यूज करते हैं to find out the direction, ठीक है। देखो बच्चों, उस कंपास में क्या होता है, मैग्नेटिक नीडल होती है, ठीक है। अभी हमने क्या किया, इस इलेक्ट्रिकल सर्किट को शुरू किया, स्विच ऑन किया, तो उसमें से ऐसा करंट फ्लो होने लगेगा। देखो पॉजिटिव टर्मिनल से लेके निगेटिव टर्मिनल तक ऐसा करंट फ्लो होगा। अब हमने क्या किया, इस कंपास को इसके नजदीक लाया, एक करंट कैरिंग कंडक्टर ना उसके पास लाया हमने कंपास को, यहाँ पे लाया। तो बच्चों ऐसा देखा गया है कि वो कंपास में जो निडल होती है ना, देखो निडल, जो मैग्नेटिक निडल होती है, जो डायरेक्शन दिखाती है, वो डिफ्लेक्ट होती है, वो ऐसे डिफ्लेक्ट होती है बच्चों। पहले इधर थी सपोज, तो बाद में वो इधर जाएगी, ठीक है, डिफ्लेक्ट हो रही है, ठीक है। और बच्चों अगर हम इस करंट की डायरेक्शन चेंज करते हैं बाय चेंजिंग द पोलैरिटी, तो ऐसा देखा गया है कि अब उस मैग्नेटिक निडल ने अपोजिट डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन किया, मतलब इधर डिफ्लेक्शन किया अपोजिट डायरेक्शन में। पहले वो इधर डिफ्लेक्ट हो रही थी, अब उसने इधर डिफ्लेक्ट किया, ठीक है। सो बच्चों this experiment is also prove that कि इस करंट कैरिंग कंडक्टर के आजू बाजू में, मतलब सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड तैयार हो रही है। देखो a magnetic needle is made up of magnet, ठीक है, उसकी भी अपनी कुछ मैग्नेटिक फील्ड होगी, और इस करंट कैरिंग कंडक्टर में भी मैग्नेटिक फील्ड तैयार की है, और अभी उन दोनों के मैग्नेटिक फील्ड में इंटरेक्शन हो रहा है, जिसके कारण मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट हो रही है, ठीक है। So this experiment also prove that current, uh, magnetic field is produced surrounding the current carrying conductor. तो आज हमने दो एक्सपेरिमेंट पढ़े जो प्रूव करते हैं कि magnetic field is produced surrounding the current carrying conductor. बच्चों अभी नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे ये जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है उसकी डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट करना, ठीक है। मतलब हम पढ़ेंगे राइट हैंड थंब रूल।